Hello friend, 8G CLASSES में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आप थंबनेल देखकर यह समझ गए होंगे कि मैं जो है इस वीडियो में किस बात पर चर्चा करूंगा। दोस्तों, मैं बता दूं कि यह जो आंदोलन क्यों असफल रहा, मैं इसी बात पर चर्चा करूंगा। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज के दिन जो है 23 मार्च के दिन सुबह 10 से 11 बजे के बीच में दोस्तों हम लोग BSSC आयोग पहुँचे और उसके बाद दोस्तों धीरे-धीरे जो है लड़के इकट्ठा होते गए और जब करीब 300 के करीब छात्र जब पहुँच गए दोस्तों, तब मतलब हम लोग को पता चला कि जो है हम लोग तो आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन हम लोग का आंदोलन को सुनने वाला दोस्तों यानी वहाँ कोई है ही नहीं। इसलिए एक तरफ से देखा जाए दोस्तों तो यह आंदोलन मैं इसलिए कह रहा हूँ कि असफल रहा। इसका मेन जो कारण है दोस्तों वो है बिहार कर्मचारी चयन आयोग के जो है सचिव और वो अध्यक्ष जो है दोस्तों, दोनों में से कोई भी जो है उपस्थित नहीं थे। जब हम लोग वहाँ पहुँचे दोस्तों तो मेन मेन अधिकारी ही वहाँ नहीं थे, जिसके कारण से हम लोगों का जो बात है दोस्तों वो मतलब आयोग के सामने सही से नहीं रख पाए। उसके बाद में दोस्तों एक आईजी रैंक के एक ऑफिसर आए, जिन्होंने दोस्तों मतलब दो स्टूडेंट को अंदर बुला के ले गया और सारा प्रक्रिया वो पूछे उनसे। उसके बाद उन्होंने दोस्तों दोनों स्टूडेंट से जो है लिखित बयान ले लिया कि किस बात पर आप लोग जो है यहाँ भीड़ इकट्ठा किए हैं और क्या-क्या मतलब आप लोगों की परेशानी है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि लिखित बयान क्यों लिया, क्योंकि आप जानें कि दोस्तों क्या आयोग को यह पता नहीं था कि आज जो है 23 मार्च के दिन आंदोलन होने वाला है। आयोग को सारा चीज़ इस बात का पता था दोस्तों कि आज जो है आंदोलन होने वाला है। यह जो है जानबूझकर ऐसा किया गया कि जो है बिहार कर्मचारी चयन आयोग के जो सचिव हैं और अध्यक्ष जो है मतलब आज उपस्थित नहीं थे। उसको पता था कि कुछ मतलब ऐसा होगा। तो दोस्तों हम लोग जैसा घेराव किए उसका कोई जो है सफल परिणाम नहीं देखने को मिला दोस्तों। केवल जो है वो आईजी ऑफिसर जो थे उन्होंने केवल इतना बताया कि आप लोग जो है केवल अपना टाइपिंग करते रहिए, आयोग का काम है वो आयोग काम कर रही है, बहुत जल्द जो है इससे संबंधित सूचना आप लोगों को दिया जाएगा। तो दोस्तों आप अगर एक तरह से देखें तो इसमें कुछ खास जो है दोस्तों हम लोग को परिणाम नहीं मिला।
तो दोस्तों कहीं ना कहीं यह जो आंदोलन हम लोगों का रहा दोस्तों, यह एक तरफ से देखा जाए तो असफल ही रहा। अब आयोग अपना मनमानी करेगी, कब आयोग जो है इसका फैसला करेगी दोस्तों, कब वो जो है टाइपिंग से लेकर संबंधित सम, मतलब समस्या जो हम लोग का कब सुलझाया जाएगा, नोटिस कब उसके द्वारा दिया जाएगा, मैंने कुछ भी क्लियर नहीं हो पाया। इसलिए मैंने दोस्तों इस आंदोलन को जो है असफल बताया है। इसका मेन कारण है दोस्तों कि जो है सचिव और अध्यक्ष नहीं थे उपस्थित, और हम लोग जो स्टूडेंट दोस्तों, हम लोग स्टूडेंट तो सभी समय पर पहुंच गए थे, जितनी भी जनसंख्या में पहुंचा उतना ही काफ़ी था दोस्तों इस आंदोलन को सफल बनाने के लिए। लेकिन हम लोग आंदोलन करते तो क्या करते, स्टूडेंट का जो काम था हमने किया, हम लोगों ने किया, लेकिन अब आयोग की कार्यवाही भी कुछ होनी चाहिए दोस्तों कि अब आयोग क्या करेगी। और आयोग ने तो स्टूडेंट को जो है संतावना दे दिया कि आप लोग टाइपिंग करते रहिए, कि आप लोग टाइपिंग करते रहिए, आयोग का काम है वो सारा प्रक्रिया बहुत जल्द करेगी, ऐसा उन्होंने कहा। तो दोस्तों इससे आपको क्या पता चलता है, क्या सही समय पर सारा कार्य हो पाएगा? तो देखिए दोस्तों अब क्या होगा अब आगे की कार्यवाही। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि जो है पल पल की छोटी बड़ी अपडेट आप लोगों के सामने लाता रहूँ। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।